Hello everyone, welcome to Rita Arora recipes. आज मैं आपके साथ एक ऐसी सब्ज़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसे आप घर में रखे कुछ सामान से ही तैयार कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, यानी आप दो की जगह चार रोटी भी खा सकते हैं। तो चलिए फिर देखते हैं इस टेस्टी सब्ज़ी को कैसे बनाएंगे। इसे बनाने के लिए हमने गैस पर एक कढ़ाई रखी है, इसमें हम दो चम्मच ऑयल डालेंगे और साथ ही इसमें एक चुटकी हींग डालेंगे और एक छोटी चम्मच जीरा डालकर हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे। जीरा अच्छे से भून गया है। अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे। साथ ही एक छोटी चम्मच अदरक डालकर इसे गोल्डन कलर आने तक अच्छे से भून लेंगे। और ये देखिए अदरक लहसुन अच्छे से भून गया है। तो अब हम इसमें एक प्याज जिसे हमने छोटे टुकड़ों में काटा है डाल देंगे। साथ ही एक शिमला मिर्च जिसे हमने इसी तरह से छोटे टुकड़ों में काटा है डाल देंगे। और इन दोनों को ही हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से सौते कर लेंगे। और इस पर हल्का सा कलर आ जाएगा, हल्की सी ऑयल की कोटिंग हो जाएगी, फिर हम इन्हें निकाल लेंगे। ऐसा करने से इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट भी आ जाता है, साथ ही इसका क्रंच भी बना रहेगा। और ये देखिए हल्के से फ्राई हो चुकी हैं, तो अब हम इन्हें इस प्लेट में निकाल लेंगे। और अब इसी कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल बच गया है, इसी में ही हम एक प्याज डाल देंगे। ये एक मीडियम साइज़ का प्याज को हमने बिल्कुल बारीक काटा हुआ है, इसमें डाल देंगे और इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक भून लेंगे। साथ ही हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक डालने से प्याज बहुत जल्दी भुन जाता है। प्याज अच्छे से भुन गया है तो अब हम इसमें एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च या फिर देगी मिर्च डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और देखिए इसमें कलर कितना अच्छा आ गया है। और यही अगर मिर्ची आप टमाटर डालने के बाद डालते हैं तो इसका कलर इतना अच्छा नहीं आता है। तो घी में प्याज के साथ ही अगर आप लाल मिर्ची डाल देंगे तो सब्ज़ी का कलर बहुत ही बढ़िया आता है। साथ ही हम इसमें अब आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला डालेंगे और साथ में इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि ये मसाले जले ना। और इसे लो फ्लेम पर हम थोड़ा सा भून लेंगे। थोड़ा सा पानी और डाल रही हूँ यहाँ पर क्योंकि एकदम ड्राई लग रहा है। इसे अच्छे से मिक्स करके और अब हम इसे ढक देंगे। ढककर हम इसे सिर्फ एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे ताकि मसाले अच्छे से पक जाएंगे। और ये देखिए मसाले अच्छे से भुन गए हैं। तो अब इसमें यहाँ पर एक छोटी चम्मच बेसन डाल रही हूँ। आप चाहें तो बेसन भुना हुआ डाल सकते हैं, चाहे तो कच्चा डाल सकते हैं। अगर बेसन भुना हुआ डाल रहे हैं तो आपको इसे ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं रहती। और जैसे मैंने यहाँ पर कच्चा बेसन डाला है तो मैं इसे दो मिनट के लिए इस तरह से अच्छे से भून लूँगी। बेसन डालने के बाद आप इसे लगातार चलाते रहें क्योंकि बेसन नहीं तो तले में लग सकता है। और ये देखिए अच्छे से भुन गया है। तो अब ये एक टमाटर जिसे मैंने ग्राइंडर जार में पीस लिया है इसमें डाल देंगे। साथ ही एक हरी मिर्च को भी बारीक काट कर डाल देंगे। आप चाहें तो टमाटर के साथ पीस कर भी डाल सकते हैं। और इन्हें एक से दो मिनट के लिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ। और अब हम इसे ढक देंगे। ढककर हम इसे एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे।
और ये देखिए मसाला अच्छे से भुन गया है, इसमें बहुत बढ़िया खुशबू भी आ रही है। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे इस सब्ज़ी का ख़ास इंग्रेडिएंट, यानी इसमें हम डालेंगे घर की ताज़ा मलाई। ये तीन से चार चम्मच ताज़ा मलाई है जो दूध के ऊपर आती है, इसमें हम डाल देंगे। उसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी से ही इस सब्ज़ी में बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। फ्रेंड्स, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। और ये देखिए, और अब हम इसमें डाल देंगे सौते की हुई प्याज और शिमला मिर्च जो हमने अलग रखी थी, और साथ ही थोड़ी सी कसूरी मेथी हाथ से क्रश करके डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही मैं इसमें थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और डाल रही हूँ, मुझे नमक हल्का सा कम लग रहा है। और साथ ही एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। गरम मसाला हमने एक चौथाई छोटी चम्मच पहले डाला था और एक चौथाई छोटी चम्मच अब डाल रहे हैं। और साथ ही दो हरी मिर्च बीच से काट कर इस तरह से डाल देंगे। ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी बनती है कि आप इसे रोटी, नान, परांठा या फिर चावल किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं और ये बहुत ही झटपट बनके तैयार हो जाती है। अब हम इसमें डाल रहे हैं आधा कप पानी और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक्चुअली पानी की कंसिस्टेंसी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं, यानी अगर आपको ज़्यादा गाढ़ी चाहिए तो आप कम डालें, अगर थोड़ी सी पतली चाहिए तो आप थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसमें अभी एक चौथाई कप डाला है और एक चौथाई कप ही मैं इसमें बाद में डाल रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर टोटल आधा कप पानी डाला है और इसे डालकर इसे हम ढक देंगे और ढककर हम इसे सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। और ये देखिए मलाई ने अपना घी छोड़ दिया है और ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बनी है। तो अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप भी इस सब्ज़ी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल Rita Arora Recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नई वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और नई नई रेसिपीज़ के लिए।